हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pakistan वर्सेस West Indies के बीच में होने वाले सेकंड टी ट्वेंटी मुकाबले के, जो कि एक अलग Venue में खेला जाएगा। फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला एबेंडेंट हो गया था वेदर की वजह से, और साथ ही साथ फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला जो था वो ब्रिज टाउन बारबाडोस में खेला गया था। और अभी के जो मैचेस आप खेले जाएंगे वो खेले जाएंगे Providence Guyana में। तो वहाँ का क्या पिच का क्या कंडीशन बन रहा है वो मैं आपको सब Pitch Report में बताऊंगा। साथ ही साथ जो प्लेयर्स पिछले मैच में खेले थे सारे के सारे प्लेयर्स के स्टैट्स बताऊंगा, जो एक्स्ट्रा में प्लेयर्स अवेलेबल हैं उनके बारे में भी आपको एक शॉर्ट इन्फो दूंगा। फिर ड्रीम इलेवन की टीम और फैन टू प्ले की टीम हम यहाँ पे बनाने वाले हैं। जिन लोगों ने अभी तक फैन टू प्ले पे रजिस्टर नहीं करा है, मैं आपको बता दूं यहाँ पर चैलेंज फैंटेसी यानी कि दो प्लेयर, तीन प्लेयर और चार प्लेयर की तो आप टीम बना ही सकते हैं, प्लस सेकंड इनिंग फैंटेसी में भी खेल सकते हैं। ठीक है, तो सेकंड इनिंग फैंटेसी यानी कि एक इनिंग होने के बाद भी आप टीम्स बना के खेल सकते हैं, ये यहाँ पे फीचर है। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं फैन टू प्ले को, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। Refer Code FX लगाइएगा जब आपको एंटर कोड करना हो। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में, जहाँ पे मैं एरो बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको एंटर कोड का ऑप्शन रहेगा। FX कोड लगा के एंटर करेंगे तो आपको फ्री एंट्रीज मिलेंगी, और वही एक गिव अवेज वगैरह टाइमली जब हम आपके लिए करते हैं तो आप उसमें हमेशा पार्ट ले पाएंगे। फ्री एंट्रीज और हंड्रेड परसेंट बोनस तो आपके लिए है ही है। तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। चलते हैं हम Fantasy Xpress डॉट कॉम पे, जहाँ पर आपके लिए इस मैच से रिलेटेड सारे स्टैट्स अरेंज करे हुए हैं। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं। सो गाइज़, ये है विंडीज़ वर्सेस Pakistan के बीच में दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला। थोड़ा सा यहाँ पे प्रीव्यू मैंने लिखा हुआ है, ये दोनों ही टीमें रिसेंटली कौन सी सीरीज़ खेल के आई हैं, क्या कुछ इनका फॉर्म चल रहा है। जैसे West Indies अभी Australia के खिलाफ खेल के आई थी, और तो ये चीज़ें मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मेंशन कर रखी हैं। छोटा सा पैरा, इसको पढ़ ले तो ज़्यादा बेटर आपके लिए रहेगा। Match Details की बात करें तो दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला है, साढ़े आठ बजे इंडियन टाइम के हिसाब से खेला जाएगा Providence stadium Guyana में। तो Venue थोड़ा सा बदल गया है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और Venue जो है वो अब और भी ज़्यादा स्लो Venue हो गया है। मैं आपको बता दूँ यहाँ पर रन ज़्यादा बनते नहीं है, एकदम बिल्कुल स्लो पिच है और एक सौ तीस के आसपास का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर जाता है और सेकंड इनिंग का इससे भी कम हो जाता है। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे रन्स जो हैं वो एक सौ तीस से एक सौ चालीस मैक्सिमम बनेंगे, यानी कि बैट्समैन के लिए उतनी हेल्प नहीं है, बॉलर्स के लिए बहुत कुछ है। स्पेशली स्पिनर्स जो है वो यहाँ पे काफ़ी गेम में रहेंगे, तो स्पिनर्स पे आपका मेन फोकस होना चाहिए। और जो क्वालिटी बैट्समैन है जैसे कि Babar Azam है, इन सब पे आपका थोड़ा सा ध्यान रहना चाहिए। क्वालिटी बैट्समैन ही यहाँ पे थोड़े बहुत रन्स लगा पाएगा, बाकी तो मुझे ज़्यादा किसी पे भरोसा है नहीं। एवरेज स्कोर आपको बता ही चुका हूँ, फर्स्ट इनिंग का एक सौ तीस है और सेकंड इनिंग का देखेंगे तो वो और भी कम है, यानी कि जो भी टीम टॉस विन करती है यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करती है, क्योंकि बैटिंग फर्स्ट में फिर भी एक सौ तीस, एक सौ चालीस यहाँ पे बन जाता है, बट बैटिंग सेकंड में वो चेज नहीं हो पाता है। चेजिंग का रिकॉर्ड आप देख ही सकते हैं, आठ मैच चेजिंग टीम ने यहाँ पे जीते हैं और बारह मैच चेजिंग टीम हारी है, यानी कि बैटिंग फर्स्ट टीम यहाँ पे ज़्यादा पावरफुल है और वही यहाँ पे इस मैच को मेरे हिसाब से विन करेगी। जो भी टीम टॉस विन करेगी आधा मैच उनके फेवर में वैसे ही चला जाएगा। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें, दोनों टीमों ने चौदह मैचेस खेले, विंडीज़ ने तीन जीते हैं, Pakistan ने ग्यारह जीते हैं। जब West Indies में मैच खेला जाता है तो विंडीज़ ने दो जीते हैं और Pakistan ने पाँच जीते हैं। Pakistan दोनों ही कंडीशंस में आगे, चाहे West Indies का होम ग्राउंड हो तो वहाँ भी Pakistan बहुत आगे और ओवरऑल रिकॉर्ड में भी Pakistan आगे है, तो Pakistan फेवरेट रहेगी।
प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें तो विंडीज़ टीम से लास्ट मैच में सिमंस थोड़े से रिटायर्ड हट हुए थे, इंजर्ड हुए थे, नेक के आसपास इनको इंजरी हुई थी। अब देखना होगा ये खेलते कि नहीं खेलते, अगर नहीं खेलते तो उनकी जगह पे आंद्रे फ्लेचर आ सकते हैं। आंद्रे फ्लेचर के स्टैट्स फिर मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से हमसे जुड़ जाइएगा तो टाइमली जो भी अपडेट्स रहेंगे, प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स रहेंगे, आपको टेलीग्राम पर हम बता देंगे। नीचे लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिए। आप दोनों के रिकॉर्ड्स देख लीजिएगा, सिमंस और लेविस के, अगर दोनों खेलते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा किस प्लेयर को आपको कब पिक करना है। सिमंस का बैटिंग एवरेज इकतीस का है और लेविस का भी इकतीस का है। अगर हम बात करें यहाँ पे, सॉरी स्ट्राइक रेट यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया, एक सौ बारह का है, जीरो एक एक्स्ट्रा हो गया यहाँ पे। रिसेंट फॉर्म अगर हम सिमंस का देखें तो आखिरी मैच में इक्कीस है। देखिए लास्ट जो मैच हुआ था उसको मैंने काउंट नहीं किया क्योंकि वो नौ दस ओवर का मैच था और वो मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा महत्व रखता नहीं है, एक ही इनिंग्स उसमें खेली गई थी, प्रेशर में मैच था इसलिए मैंने उसके स्कोर्स नहीं लिखे हैं। यानी कि फर्स्ट टी ट्वेंटी जो हुआ था जिसमें पाँच दस रन हर प्लेयर ने बनाए थे वो मैंने इग्नोर करा है। उसके पहले जितने मैचेस हुए सारों के स्टेट आपके सामने है, चाहे डोमेस्टिक हो चाहे इंटरनेशनल हो। तो आखिरी मैच कंप्लीट जो सिमंस खेल के आए हैं उसमें इक्कीस रन उन्होंने लगाए थे, उसके पहले बहत्तर, पंद्रह, तीस, सत्ताईस, ये इनका परफॉर्मेंस चल रहा है रिसेंटली। अपोजिशन टीम यानी कि Pakistan के खिलाफ जब सिमंस खेलते हैं तो इनके पिछले पांच मैचेस में आप देखिए सिर्फ एक मैच में इकतीस रन की पारी है, बाकी चार मैच में बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप हुए हैं। सिमंस की अगर हम बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड की बात करें तो बैटिंग फर्स्ट में पिछले पाँच में से आप देख सकते हैं कि लगभग तीन से चार मैचेस में परफॉर्मेंस अच्छी आई है। बैटिंग सेकंड में मात्र एक मैच में अच्छा किया है, यानी कि बैटिंग फर्स्ट में सिमंस का परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी में रिसेंटली अच्छा देखा गया है। लेविस की बात करें तो इकतीस का बैटिंग एवरेज है, आखिरी मैच जो कंप्लीट खेला उसमें सेवेंटी नाइन रन की पारी खेली है, उसके पहले इकतीस, शून्य, बावन इस टाइप का परफॉर्मेंस चल रहा है। और अपोजिशन टीम के खिलाफ इनके चार मैच में एक ही स्कोर अच्छा है जिसमें नाइन्टी वन उन्होंने लगाया था। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड की बात करें तो बैटिंग फर्स्ट में इन्होंने पाँच में से तीन बार परफॉर्म किया है एवन लेविस ने, और बैटिंग सेकंड में आप कह सकते हैं पाँच में से लगभग तकरीबन तीन बार ही इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है। तो दोनों ही कंडीशंस में लेविस थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इन पर ज़्यादा फोकस रखें। फिर आते हैं क्रिस गेल, स्लो पिचेस पे इनसे काफ़ी बॉलिंग टीम लेती है और स्पिनर्स क्योंकि रोल में आएंगे तो फिर क्रिस गेल को भी कुछ ओवर्स करने को मिल सकते हैं, इसलिए इनकी थोड़ी सी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी इस मैच में। अड़तीस का बैटिंग एवरेज होल्ड होल्ड करते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। रिसेंटली हालांकि इनका इतना अच्छा फॉर्म बैटिंग में चल नहीं रहा है, ये हमने अभी रिसेंट सीरीज में देखा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका स्कोर अच्छा नहीं है, तीन मैचेस जो आखिरी खेले हैं उसमें पाँच, एक और पाँच रन की इनकी पारियाँ रही हैं। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड में बात करें तो बैटिंग फर्स्ट में पिछले पांच मैच में एक भी बार नहीं चले, बैटिंग सेकंड में दो बार परफॉर्मेंस अच्छी आई है, sixty seven, thirty two not out की। निकलस पूरन की बात करें तो चौबीस का बैटिंग एवरेज है, रिसेंटली फॉर्म हम देख ही सकते हैं, लगभग हर दूसरे मैच में परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहती है, तो थोड़े से इनकंसिस्टेंट हैं बट अच्छे प्लेयर हैं, आप इनको टीम में ट्राई कर सकते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ इनके भी पिछले तीन मैच के रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा खराब हैं। फिर बारी आती है कैरन पोलार्ड की, राइट हैंडेड बैट्समैन और right arm medium fast bowler हैं। रिसेंटली अगर इनकी टी ट्वेंटी में हम परफॉर्मेंस देखें तो लगभग हर तीन चार मैच में एक बड़ा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से देखने को मिलता है, बट कंसिस्टेंसी इनमें भी बैटिंग में नहीं है। थोड़ा बहुत इनको टीम प्रमोट भी कर सकती है। लास्ट मैच में तो इनसे पहले रसल आए थे, रसल के बाद पोलार्ड खेलने आए थे, तो हो सकता है फिर से रसल को प्रमोट टीम करे।
पोलार्ड भी काफ़ी बढ़िया हिटर हैं इस फॉर्मेट के, तो आप इनको इस, इस फॉर्मेट में ज़रूर पिक कर सकते हैं। 350 इनिंग में 297 विकेटें हैं। रिसेंटली बॉलिंग फॉर्म इनका लगभग 50-50 चल रहा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ बहुत टाइम से इन्होंने बॉलिंग नहीं करी है। इसके बाद आते हैं आंद्रे रसल, 27 का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं। रिसेंट रिसेंट बैटिंग फॉर्म देखें तो लगभग हर दूसरे मैच में परफॉर्मेंस बैटिंग में अच्छी आती है और पोलार्ड से पहले कभी कभी बैटिंग करने आती है, पिछले मैच में इनको प्रमोट किया गया था। साथ ही साथ बॉलिंग में फॉर्म देखें तो थोड़ा सा इनका बेटर दिख रहा है और अपोजिशन टीम Pakistan के खिलाफ भी आखिरी दो मैचेस में एक बार इनको विकेट मिली है, एक बार नहीं मिली है। Bowling first bowling second record अगर हम आंद्रे रसल के देखें तो आप पाएंगे रसल जो है सेकेंड बॉलिंग में ज़्यादा सक्सेसफुल रहते हैं। लगभग पिछले पाँच मैचेस जो उनके बॉलिंग सेकंड के रहे वो पाँच में से पाँच में इन्होंने विकेट निकाली है और पिछले पाँच मैचेस जो उनकी बॉलिंग फर्स्ट के रहे हैं उसमें से पाँच में से दो बार इनको विकेट मिली है। तो रसल की इंपॉर्टेंस बॉलिंग सेकंड में ज़्यादा हो सकती है, खास करके विकेट लेने की कम, अगर हम कंपैरिजन में देखें तो। इसका शिमरन हेटमेयर है जो आमतौर पे इतनी डाउन बैटिंग पोजीशन पे नहीं खेलते, इनको आमतौर पे आपने तीन नंबर, चार नंबर या बहुत से बहुत पाँच नंबर पे बैटिंग करते हुए इस फॉर्मेट में देखा होगा, बट इस वाले मैच में तो बहुत ही नीचे आ गए, I think सात के आसपास ही बैटिंग करने आए हैं। तो शिमरन हेटमेयर का जो नेचुरल गेम प्ले वो तीन, चार और पाँच पे काफ़ी अच्छा रहता है, बट सात पे उतना अच्छा रहता नहीं है। अगर हम बात करें इनके ओवरऑल परफॉर्मेंस की तो पच्चीस का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं, बट ध्यान रखिए तीन, चार और पाँच बैटिंग पोजीशन पे, सात पे नहीं, सात पे तो एकदम नया गेम प्ले इनके लिए रहेगा। रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो जितने भी आप स्कोर्स देख रहे हैं थोड़ा सा अप द ऑर्डर परफॉर्मेंस इनका आया हुआ है। इनकम्प्लीट मैच था आखिरी जो खेला था पोजीशन टीम के खिलाफ, उसके पहले तो कोई मैच खेला नहीं, तो आखिरी मैच जो था उसमें I think पाँच छः रन के आसपास लगाए होंगे, बट वो इनकम्प्लीट मैच था तो मैं उसको मैच नहीं मानता। तो आप कह सकते हैं कि उन्होंने कभी Pakistan को उतने अच्छे से फेस करा नहीं है कंप्लीट मैच में। शिमरन हेटमेयर की बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड के रिकॉर्ड देखें तो बैटिंग फर्स्ट में पिछले पाँच में से लगभग एक मैच में परफॉर्मेंस अच्छी आई है और बैटिंग सेकंड में अगर हम देखें तो पिछले पाँच में से लगभग दो मैच में परफॉर्मेंस अच्छी आई है। तो बैटिंग सेकंड में हेटमेयर थोड़ा सा बेटर कर लेते हैं। फिर आते हैं जेसन होल्डर, जिनका बैटिंग एवरेज पंद्रह का है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, आमतौर पर बैटिंग इनकी आ नहीं पाती है और आती भी तो है बहुत लेट आती है, तो दस पंद्रह रन के आसपास की एक्सपेक्टेशन आप इनसे हर मैच में कर सकते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ पिछले जो इनके चार मैच रहे हैं उसमें से एक में परफॉर्मेंस अच्छी है, बाकी तीन में खराब है। बॉलिंग में बात करें तो एक सौ तीस इनिंग में एक सौ बारह विकेट इनके नाम पे है। रिसेंट बॉलिंग फॉर्म काफ़ी बढ़िया चल रहा है, पिछले आठ नौ मैचेस में एक आधी बार विकेट ले गए हैं, बट अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड उल्टा है। आप देखिए पिछले चार मैचेस में आखिरी तीन मैचेस से इनको Pakistan के खिलाफ विकेट ही नहीं मिल रही है, तो थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब है। पिछली इनकी जो सीरीज़ रही थी Pakistan के खिलाफ, जो चार मैच की सीरीज़ थी, उसमें शुरुआती मैच में दो विकेट निकाले थे, फिर बाद के तीन मैचेस यानी कि रिसेंटली जो तीन आखिरी मैचेस खेले थे उसमें कोई विकेट इनको मिली ही नहीं है। इसके बाद बात करते हैं ड्वेन ब्रावो की, चौबीस का बैटिंग एवरेज है इनका। रिसेंट फॉर्म आप इनका यहाँ से देख सकते हैं, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी परफॉर्मेंस एवरेज है, एक बार पचपन रन की नॉक इन्होंने खेली है Pakistan के खिलाफ। चार छियासठ इनिंग में 530 विकेटें हैं और आमतौर पे एक आध विकेट के आसपास ही आपको निकाल के दे पाते हैं, डेथ के आसपास बॉलिंग भी करते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका रिकॉर्ड भी खराब है, पिछले तीन मैच में एक ही बार इनको विकेट मिली है। ब्रावो की बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड की बात करें तो बॉलिंग फर्स्ट में पाँच में से चार मैच में विकेटें निकाली हैं, बॉलिंग सेकंड में पाँच में से तीन मैच में विकेटें निकाली हैं। तो ब्रावो जो हैं बॉलिंग फर्स्ट में थोड़े ज़्यादा इफेक्टिव हैं, बॉलिंग सेकंड में थोड़े से कम इफेक्टिव हैं। तो बॉलिंग फर्स्ट में लेने की आप इनको ज़्यादा कोशिश करिएगा ड्वेन ब्रावो को। फिर आते हैं Hayden Walsh junior right arm leg break bowler, अड़तीस इनिंग में बावन विकेट इनके नाम पे हैं और इस फॉर्मेट के काफ़ी अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, खास करके स्लो पिचेस पे जहाँ पे स्पिन को भी हेल्प मिलती है, ये कमाल कर देते हैं। आखिरी कुछ मैचेस से अगर हम बात करें तो लगभग हर मैच में दो तीन विकेटें निकाल रहे हैं। Pakistan को कभी फेस तो नहीं करा, बट I think अगर इस वेन्यू पे ये कंप्लीट चार ओवर डालते हैं तो दो से तीन विकेटें तक ये लेके जा सकते हैं, क्योंकि स्पिन को काफ़ी हेल्प रहेगी। इनका एक तरीके से होम ग्राउंड भी है, बहुत सारे मैचेस खेल रखे इन्होंने यहाँ पे सी पी एल वी पी एल में, तो देखिए फेवरेबल कंडीशन है, बॉलर बहुत अच्छा है, तो ये आपके लिए जीएल के लिए भी बहुत अच्छा कप्तान हो सकता है। हेडन वॉश जूनियर आपकी टीम में ज़रूर होने चाहिए। रिसेंटली Australia को भी इन्होंने काफ़ी परेशान किया था। हेडन वॉश जूनियर की अगर हम बॉलिंग फर्स्ट की बात करें तो पिछले पाँच में से तीन मैच बहुत अच्छे गए हैं और बॉलिंग सेकंड में पाँच में से चार मैच इनके बहुत अच्छे गए हैं। बॉलिंग सेकंड में वैसे भी स्पिनर थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा कर पाता है क्योंकि वियर टीयर पिचेस पे हो जाता है तो फिर उसको काफ़ी हेल्प मिलती है, बॉल काफ़ी टर्न वगैरह कर, करने लगता है। तो बॉलिंग सेकंड में वैसे भी हेडन वॉश जूनियर बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ये बॉलिंग फर्स्ट में भी इंपॉर्टेंट ही रहेंगे। फिर बात करते हैं अकील हुसैन की। Slow left arm orthodox bowler है, गति काफ़ी कम इनकी रहती है तो बैट्समैन इनको काफ़ी हिट करना चाहता है, तो उस कंडीशन में काफ़ी बार विकटें गंवा बैठता है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर पैंतीस इनिंग तेईस विकटें हैं टोटल मैचेस जितने भी इन्होंने इंटरनेशनल प्लस डोमेस्टिक खेले सब मिला के। रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो पिछले पाँच मैच में तीन बार इनको विकटें मिली हैं, दो बार नहीं मिली। आखिरी मैचेस की बात कर रहे हैं, Pakistan को इन्होंने कभी फेस नहीं करा है। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे जो इन्होंने दो मैचेस खेले थे बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, उसमें इनको विकेट नहीं मिली थी, बट ये वेन्यू काफ़ी सपोर्ट करेगा स्पिन बॉलर्स को, तो अकील हुसैन भी I think आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एक्स्ट्राज में इनके पास फेबियन एलन है, फीडल एडवर्ड्स हैं और ओबे मकॉय हैं। अगर ओबे मकॉय हंड्रेड परसेंट फिट होते हैं तो इस मैच को ज़रूर खेलेंगे, और खेलेंगे तो फिर आपको इनको भी टीम में पिक करना है क्योंकि इनका रिकॉर्ड इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा देखा गया है। एक मैच इन्होंने I think यहाँ पे खेली थी सीपीएल में I think, और उसमें तीन या चार विकेटों के आसपास निकाले थे, तो इनको आप ज़रूर पिक करिएगा अगर खेलते हैं तो। डेथ में बॉलिंग करेंगे प्लस, स्पीड में काफ़ी वेरिएशंस करते हैं तो बैट्समैन को काफ़ी परेशानी होती है। मकॉय विकेट टेकर हैं। फिर बात करते हैं पाकिस्तानी प्लेयर्स की, तो शर्जील खान ओपन करेंगे मोहम्मद रिजवान के साथ। शर्जील खान का फॉर्म देखें तो 25 का बैटिंग एवरेज है। रिसेंटली पीएसएल खेल के आए हैं तो आखिरी कुछ पीएसएल मैचेस के परफॉर्मेंस देख लेते हैं। 26, 45, 13, 25, 25, 4, तो आप कह सकते हैं लगभग 20-25 रन के आसपास हर मैच में ये लगा सकते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ पिछले तीन मैचेस में हाईएस्ट स्कोर इनका 22 का है, लोएस्ट स्कोर इनका 2 का है। तो विंडीज़ के खिलाफ उतना अच्छा रिकॉर्ड शर्जील खान होल्ड नहीं करते हैं। Sharjeel Khan batting first batting second की बात करें तो बैटिंग फर्स्ट में इनका स्कोर हाईएस्ट जो है पिछले पांच मैच में वो अठारह है और बैटिंग सेकंड में जो हाईएस्ट स्कोर है वो 59 का है। तो शर्जील खान आमतौर पर बैटिंग सेकंड में अच्छा परफॉर्म करते हैं। बात करते हैं मोहम्मद रिजवान की, तो विकेट कीपर बैट्समैन है टीम के, काफ़ी अच्छे टी ट्वेंटी प्लेयर आप बोल सकते हैं। रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है, लगभग हर मैच में 30, 40, 50 रन के आसपास की पारियां खेली हुई हैं रिसेंटली, तो आप देख ही सकते हैं। विंडीज़ को इन्होंने फेस नहीं करा कभी। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड की बात करें तो बैटिंग फर्स्ट में लगभग आमतौर पे ये बहुत अच्छा स्कोर करते हैं, प्लस बहुत बार नॉट आउट भी जाते हैं। आप देखिए पिछले इनके जो पाँच मैच रहे बैटिंग फर्स्ट करते हुए, एक बार जीरो है, बाकी उसके बाद हर बार फिफ्टी प्लस स्कोर है, तीन बार तो नॉट आउट गए हैं। तो अगर आप इनको कैप्टन रखना चाहते हैं तो आप बैटिंग फर्स्ट में इनको बिल्कुल कैप्टन रख सकते हैं, इनके रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं। बैटिंग सेकंड में इनके रिकॉर्ड थोड़े से ख़राब हैं, पिछले पाँच मैच में से आप कह सकते हैं दो मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, एक में एवरेज और दो में फ्लॉप गए हैं। तो आमतौर पर रिजवान बैटिंग फर्स्ट में ना बहुत अच्छा करते हैं, प्लस विकेट कीपर हैं तो आपको उसके भी काफ़ी पॉइंट दे सकते हैं। फिर हम बात करते हैं Babar Azam की। बैटिंग एवरेज इनका है पैंतालीस का, इनके आसपास का बैटिंग एवरेज और किसी का नहीं है इतने मैचेस खेलने के बाद। 186 मैचेस 45 का एवरेज, बहुत ही अच्छा। रिसेंट फॉर्म अगर हम इनका देखें टी ट्वेंटीज़ में तो पिछले दो मैचेस से उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, बट उसके पहले अगर हम देखें तो लगभग हर दूसरे मैच में 50, 60 या 70 प्लस स्कोर इनका होता ही होता है। अपोजिशन टीम के खिलाफ बहुत अच्छा रिकॉर्ड होल्ड करते हैं, पिछले दो मैचेस से इक्यावन और 97 रन की पारियां खेल रहे हैं, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। स्लो विकेट पे भी अच्छा खेल सकते हैं। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड की बात करें तो पिछले पांच मैचेस जो बैटिंग फर्स्ट में Babar Azam के रहे हैं उसमें से तीन बार इनके अच्छे परफॉर्मेंस रहे और अच्छे नहीं बहुत अच्छे फिफ्टी प्लस स्कोरिंग रही है। और बैटिंग सेकंड में इनके पिछले पांच मैच में दो मैच अच्छे रहे, जिसमें से एक में फोर्टी पर फोर्टी के आसपास रन लगाए थे और एक में एक सौ बाईस लगाया था, जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। तो आमतौर पर बैटिंग फर्स्ट में बाबर का परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर होता है कंपैरेटिवली बैटिंग सेकंड के। इसके बाद हम बात करते हैं मोहम्मद हफीज़ की, जो right arm off break bowler भी हैं और ये अपोजिशन के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ इनका अच्छा खासा यूज़ टीम कर सकती है। प्लस बैटिंग में भी थोड़ा सा अप आएंगे, चार नंबर पे बैटिंग एक्सपेक्टेड है, तो ये आपके लिए जीएल में बहुत अच्छे कैप्टन हो सकते हैं, स्मॉल लीग में लेकर चलिएगा। एवरेज इनका छब्बीस का है, रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा चल नहीं रहा है, रिसेंट फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं। बैटिंग में फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है, बट फिर भी बैटिंग पोजीशन चार है, तो आप इनको ट्राई टीम में कर सकते हैं। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड के पिछले पाँच मैचेस के रिकॉर्ड देखें तो दोनों ही एवरेज हैं, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। अब बात करते हैं फ़खर ज़मान की, जो कि एक्सपेक्टेड है नंबर पाँच पे बैटिंग करना। पिछले मैच में पाँच पे ही इनको दिखाया गया था, हालांकि कभी-कभी इनको प्रमोट भी कर दिया जाता है। इस फॉर्मेट में ये उतने अच्छे प्लेयर नहीं माने जाते हैं। इनके रिसेंट स्कोर्स भी अगर आप टी ट्वेंटी में देखेंगे तो कुछ खास नहीं चल रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ हालांकि रिकॉर्ड थोड़ा सा बेटर है, पिछले तीन मैचेस में दो स्कोरिंग इनकी अच्छी रही है, थर्टी नाइन और फोर्टी की, जो उन्होंने West Indies के खिलाफ किया हुआ है। तो अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा है, बट रिसेंटली टी ट्वेंटीज़ में उतना इंपैक्ट नहीं डाल पा रहे हैं। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड की बात करें तो आमतौर पर आप देखेंगे बैटिंग फर्स्ट में उतना नहीं चलते हैं, बैटिंग सेकंड में भी कुछ खास नहीं चलते, बट एक अच्छी इनिंग इनकी है बैटिंग सेकंड में ही है, जिस सिक्सटी रन की है। इसके बाद आते हैं आजम खान, इकतालीस टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं डोमेस्टिक में, बाईस का बैटिंग एवरेज है। रिसेंटली अगर हम इनका परफॉर्मेंस देखें तो टी ट्वेंटी में उतना इंपैक्टफुल परफॉर्मेंस नहीं दे पाए, पिछले छः सात मैच में एक आधी मैच अच्छा खेला है, विंडीज़ को कभी फेस नहीं करा। फिर आते हैं शादाब खान, जो थोड़ी बहुत टीम के लिए बैटिंग कर सकते हैं, प्लस बॉलिंग काफ़ी अच्छी करते हैं। एक सौ पचास इनिंग में एक सौ अठहत्तर विकेटें हैं। रिसेंट फॉर्म भी इनका वापस आ चुका है, लगभग बॉलिंग में पिछले तीन चार मैचेस से काफ़ी विकेटें ले रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ लगभग हर मैच में दो या तीन विकेटें निकालते हैं। तो इनका रिकॉर्ड जो है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ ये बहुत अच्छा होल्ड करते हैं, तो आप इनको टीम में ज़रूर पिक करिएगा। विकेट टेकर हैं against Windies team. Bowling first bowling second की बात करें तो पिछले पाँच मैच में शादाब खान चार बार चले हैं और बॉलिंग सेकंड करते हुए शादाब खान पाँच में से मात्र दो बार चले हैं, यानी कि शादाब खान बॉलिंग फर्स्ट में ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देते हैं। हसन अली की बात करें तो right arm medium fast bowler हैं, टीम के मेन गेंदबाज भी हैं। 117 इनिंग में एक सौ वन फिफ्टी एट विकेट इनके नाम पे है। रिसेंटली अगर हम देखें तो लगभग पिछले छः सात मैच से हर मैच में ये विकेट निकाल रहे हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ जो पिछले पाँच मैचेस खेले हैं उसमें भी चार बार इन्होंने विकेट निकाली है। बहुत ही बढ़िया फॉर्म में है, तो हसन अली आपकी टीम में ज़रूर होने चाहिए। बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉलिंग फर्स्ट में हसन अली पाँच में से चार बार बहुत बढ़िया तरीके से चले हैं और बॉलिंग सेकंड में पाँच में से पाँच बार चले हैं। तो टोटल आप कह सकते हैं पिछले पाँच मैच बॉलिंग फर्स्ट और बॉलिंग सेकंड मिलाएं तो दस मैच होते हैं, दस में से नौ बार हसन अली ने विकेट निकाली है। तो ये प्लेयर बहुत अच्छा है और हर बार ये विकेट लेके आपको देगा, लगभग गारंटीड है नाइन्टी परसेंट। फिर बात करते हैं वसीम जूनियर की। मोहम्मद वसीम जूनियर जो है right arm medium fast bowler हैं, उन्नीस साल के बॉलर, टी ट्वेंटी डोमेस्टिक ही ज़्यादा खेला है। पिछला मैच जो था उनका डेब्यू मैच था जिसमें उन्होंने एक विकेट निकाली थी, उसको मैंने काउंट नहीं किया। डोमेस्टिक में बारह मैच बारह इनिंग तेरह विकेट इनके नाम पे हैं और लगभग हर दूसरे मैच में दो तीन विकेटों के आसपास ले जाते हैं। देखिए कंसिस्टेंट तो नहीं है मोहम्मद वसीम जूनियर, काफ़ी बढ़िया बॉलर है, बट कभी कभी दो से चार विकेटें तक ले जाते हैं, तो जीएल में ट्रम्प कार्ड आपके लिए ये हो सकते हैं। फिर आते हैं शाहीन शाह अफरीदी, 87 मैचेस खेले डोमेस्टिक में, टोटल 115 विकेटें हैं, तो डोमेस्टिक प्लस टी ट्वेंटी सब मिला के 87 मैचेस 115 विकेटें। रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो थोड़ा सा मिला जुला चल रहा है, आप कह सकते हैं लगभग लगभग 70 परसेंट मैचेस में ये आपको विकेटें लेके देते हैं। हसन अली से थोड़ी सी कम विकेटें मान के चलिए, बट फिर भी काफ़ी इंप्रेसिव है, डेथ में ये विकेट लेते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ एक ही मैच खेला जिसमें इनको विकेट नहीं मिली है। बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड में देखेंगे तो पिछले पाँच मैच जो बॉलिंग फर्स्ट में खेले उसमें चार बार विकेटें निकाली हैं, हालांकि एक आध विकेट से ऊपर नहीं निकाल पाए हैं। बॉलिंग फर्स्ट में थोड़ा सा इनको दिक्कत होती है, बॉलिंग सेकंड में ये बहुत ज़्यादा विकेटें निकालते हैं। देखिए विकेटलेस भी जाते हैं, बट कभी कभी जो बंचेज में इनकी ज़्यादातर विकेटें आती हैं वो बॉलिंग सेकंड करते हुए आती हैं, तो ये टीम को प्रेशर में काफ़ी डालते हैं। शुरुआत में बॉलिंग करेंगे तो शायद उतने इफेक्टिव बना रहे हैं। उस्मान कादिर की बात करें तो लेग ब्रेक बॉलर है, पचास इनिंग फिफ्टी सेवन विकेटें। ये आपके लिए इस मैच में जीएल में बहुत अच्छे हो सकते हैं क्योंकि एक तो लेग ब्रेक बॉलर हैं, इनको काफ़ी ज़्यादा टर्न मिल सकता है इस विकेट पे और खास करके सेकंड बॉलिंग करें तो फिर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। ये वेन्यू भी इनको काफ़ी सपोर्ट करेगा। आखिरी छः मैचेस जो इनके रहे डोमेस्टिक प्लस इंटरनेशनल में, उसमें एक बार बस विकेटलेस रहे, बाकी हर बार इनको दो से तीन विकेटें मिली हैं। अच्छे बॉलर हैं। बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड की बात करें तो बॉलिंग फर्स्ट में पिछले पाँच में से चार बार विकेटें निकाली हैं, बॉलिंग सेकंड में भी पाँच में से चार बार विकेट निकाली। सक्सेस रेट बहुत अच्छा है उस्मान कादिर का। इसके बाद एक्स्ट्राज में यहाँ पे इनके पास इमाद वसीम है, फ़हीम अशरफ है, शोएब मकसूद है। आप इनके रिकॉर्ड भी यहाँ से देख सकते हैं। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और हम अपनी फ़ैन टू प्ले और ड्रीम इलेवन की टीम बना लेते हैं।
So guys fan to play पे आपको एक लिबर्टी यहाँ पे मिलेगी। आपको मैं बता दूं फ़ैन टू प्ले पे आप दो बैट्समैन लेकर भी टीम बना सकते हो, जो कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल इस मैच में हो सकता है। तो मैंने वही किया है। यहाँ पे सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने मोहम्मद रिजवान को ले लिया है, काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है, खास करके बैटिंग फर्स्ट में तो बहुत ही गजब का खेलते हैं। इनको मैंने टीम में पिक करा है विकेट कीपिंग सेक्शन से। फिर मैंने बैटिंग सेक्शन में Babar Azam और मोहम्मद हफीज़ को पिक करा है। हफीज़ चार पे बैटिंग करेंगे, प्लस दो तीन ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं, अपनी ऑफ स्पिन से परेशान कर परेशान कर सकते हैं सामने वाले लेफ्ट हैंडर्स को। यहाँ पे मैंने यहाँ पे Babar Azam को कप्तान भी बनाया है। भले ही स्लो पिच है, रन थोड़े से कम बनेंगे, बट अगर ये पैंतीस चालीस रन भी बना देंगे आराम से खेल के भी, तो मेरे लिए काफ़ी इफेक्टिव रहेंगे, इसलिए Babar Azam को कप्तान बना रहा हूँ। हालांकि यहाँ पे रन ज़्यादा बनते नहीं है, बट फिर भी Babar Azam टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, इसलिए मुझे इन पर थोड़ा ज़्यादा भरोसा है। फिर मैंने वाइस कैप्टन यहाँ पे रसल को बनाया, जो बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे। मैंने यहाँ पे ड्वेन ब्रावो, शादाब खान और जेसन होल्डर को भी टीम में लिया। कोशिश की है मैंने ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स अपनी टीम में पिक कर लूँ, जो तीन चार ओवर बॉलिंग करें मिनिमम और प्लस थोड़ी बहुत बैटिंग कर सकते हैं। और ये चारों के चारों ना बैटिंग अच्छी खासी कर लेते हैं अगर इन तक आ जाती है तो। यहाँ पर मैं दो ही बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि मैं ऑलराउंडर्स पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। और, और आपको यहाँ पे लिबर्टी मिलती भी है कि आप दो बैट्समैन के साथ टीम बना सकते हैं, वरना अगर आपको लेना हो तो यहाँ पे एविन लेविस और कैरन पोलार्ड भी बहुत अच्छे ऑप्शन है बैटिंग सेक्शन में। मैंने बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पे पिक किया है अकील हुसैन को, हेडन वॉश को, दोनों ही स्पिनर्स के साथ मैं जा रहा हूँ West Indies की तरफ से, क्योंकि West Indies के जो पेसर्स हैं वो मेरे यहाँ से कवर हो जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से। एक तो जेसन होल्डर हो गए, एक ड्वेन ब्रावो हो गए, एक आंद्रे रसल हो गए, तीन पेसर मेरे हो जाते हैं विंडीज़ की तरफ से जो बैटिंग भी कर सकते हैं। प्लस मैंने मेन बॉलर जो इनके हैं वो स्पिनर्स चुने हैं, क्योंकि स्पिनर्स को यहाँ पे काफ़ी हेल्प मिल सकती है। प्लस मैंने हसन अली एवरग्रीन प्लेयर है, इसको आपको हमेशा हर टीम में पिक करना है, और शाहीन अफरीदी भी लगभग हर मैच में आपको परफॉर्मेंस करके देते हैं, तो मैंने इनको भी टीम में जगह दी है। अगर आप थोड़ा रिस्क खेलना चाहते हैं तो शाहीन की जगह पे उस्मान कादिर को भी ले सकते हैं, जो कि इस वेन्यू पे काफ़ी सूटेबल हैं और उनका रिसेंट रिकॉर्ड बहुत अच्छा चल रहा है, बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड दोनों में ही। हालांकि शाहीन अफरीदी खास करके बॉलिंग सेकंड में ज़्यादा अच्छा कर पाते हैं, तो अगर बॉलिंग फर्स्ट में छोड़ना चाहें शाहीन को तो छोड़ दीजिएगा, सेकंड में मत छोड़िएगा। तो ये मेरी अभी फिलहाल के लिए टीम बनती है फ़ैन टू प्ले पे। अगर आप यहाँ पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, Refer Code FX लगाएंगे तो आपको free entries plus hundred percent bonus usable leagues भी मिलेंगी और time to time Paytm giveaways में पार्ट भी मिलेगा। तो FX यूजर जरूर बन जाएगा जब भी आप ऐप को डाउनलोड करें और रजिस्टर करें तो FX कोड लगा दीजिएगा। तो ये मेरी है फ़ैन टू प्ले की टीम। अब ड्रीम इलेवन की टीम देख लेते हैं। सो गाइज ये मेरी ड्रीम इलेवन टीम है, जिसमें मैंने कैप्टन Babar Azam को रखा है और वाइस कैप्टन आंद्रे रसल को रखा हुआ है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे एविन लेविस, कैरन पोलार्ड दोनों को टीम में जगह दी हुई है। मोहम्मद हफीज़ मेरी टीम में है, शादाब खान मेरी टीम में है। यहाँ पर दो अच्छे प्लेयर हैं, जेसन होल्डर, ड्वेन ब्रावो, जिनको मैं टीम में नहीं ले पाया हूँ। क्रेडिट की भी कमी है और मुझे थोड़ा सा यहाँ पे क्या है तीन प्लेयर लेकर टीम बनानी पड़ेगी बैटिंग सेक्शन से। आपको पता है ड्रीम इलेवन में आपको मिनिमम तीन बैट्समैन लेने पड़ते हैं, तो आपके पास थोड़ा सा बाउंडेशन हो जाता है, तो जिसके चलते मैं जेसन होल्डर और ब्रावो दोनों को नहीं ले पाया हूँ। मैंने हफीज़ को ले लिया है, रसल को ले लिया है और शादाब खान को ले लिया, जो मुझे ज़्यादा विकेट टेकिंग ऑप्शन लगते हैं।
फिर मैंने बॉलिंग सेक्शन में अकील और हेडन वॉश को लिया है। आप चाहे तो एक पेसर बढ़ा सकते हैं, अकील हुसैन को हटा के आप ड्वेन ब्रावो को भी टीम में सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। बट मैं फिलहाल के लिए अकील हुसैन के साथ जा रहा हूँ, हेडन वॉश के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास क्रेडिट का भी इशू है, तो मैं अकील की जगह पर वैसे भी शायद ड्वेन ब्रावो को नहीं ले पाऊंगा जिनके क्रेडिट थोड़े से हाई हैं। तो क्रेडिट के हिसाब से भी अकील काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे। विकेट टेकिंग प्लेयर ये भी हैं, प्लस हेडन वॉश तो क्या ही कहना है, Australia को लगभग हराया तो इन्होंने ही हराया कह सकते हैं। तो हेडन वॉश को आपको टीम में सेलेक्ट करना है, इस Venue पे काफ़ी अच्छा करेंगे। उस्मान कादिर और यहाँ पे मैंने हसन अली को भी लिया है, थोड़ा सा क्रेडिट इशू है जिसके चलते मैं शाहीन अफरीदी की जगह पे उस्मान कादिर के साथ जा रहा हूँ। हालांकि इनका परफॉर्मेंस भी रिसेंटली काफ़ी अच्छा टीम के लिए आया है, तो आप इनको भी हल्के में ले नहीं सकते। तो क्रेडिट का इशू भी है और थोड़े बहुत यहाँ पे चेंजेस करने के बाद ये मेरी ड्रीम इलेवन पे टीम बनती है, जिसमें मेरे कप्तान बनते हैं Babar Azam, वाइस कप्तान आंद्रे रसल है और बाकी टीम आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। थोड़े बहुत चेंजेस अपने हिसाब से करना चाहें तो कर सकते हैं। पोलार्ड की जगह पे सिमंस अगर खेलते हैं तो सिमंस को ले सकते हैं। इसके अलावा कुछ चेंजेस करना हो तो फ़खर ज़मान ठीक ठाक ऑप्शन है, बट फिर भी फ़खर ज़मान का इतना कोई खास रिकॉर्ड टी ट्वेंटीज़ में है नहीं और सिमंस का भी अभी खेलना लगभग कंफर्म भी नहीं है। तो मेरे हिसाब से पोलार्ड और लेविस आपके लिए विंडीज़ की तरफ से बैटिंग सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। रसल भी बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, प्लस इनके जो स्पिनर्स हैं हेडन वॉश, अकील हुसैन, इनको भी थोड़ा सा आप इंपॉर्टेंस दीजिएगा क्योंकि इस Venue पे खास करके स्पिनर ज़्यादा अच्छा करते हैं। तो शदाब खान भी इंपॉर्टेंट रहेंगे Pakistan की तरफ से और उस्मान कादिर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो ये मेरी टीम है, कोई अपडेट होगा तो फिर मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, यूट्यूब वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलिए, टेलीग्राम के लिंक पे क्लिक कीजिए और जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करिए और लास्ट अपडेट का वेट करिए। फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगले वीडियो का वेट कीजिए। Okay guys, bye, best of luck.